नमस्कार, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करते हैं आईटीटी न्यूज में। देखेंगे आज दिन भर की छोटी एवं बड़ी खबरें, तो उससे पहले एक नजर हेडलाइन पर डाल लेते हैं। तो बहुत बड़ी खबर निकल के आ रही है, लैंड फॉर जॉब मामले पर यह क्या बोल गए तेजस्वी यादव, ईडी के सवाल पर बताएँगे पूरी खबर विस्तार से। वहीं आप बता कि खड़गे के नाम से रूठे नीतीश कुमार को मनाने के लिए राहुल गांधी आगे आया, किया फोन, क्या है पूरी खबर बताएँगे विस्तार से। साथ बता एक और बड़ी खबर निकल के आ रही है, राहुल गांधी की पार्टी में जाएँगे प्रशांत किशोर, पीके ने कहा मेरी विचारधारा कांग्रेस के करीब, वह तय करे, क्या है पूरी खबर बताएँगे विस्तार से। साथ ही से एक और बड़ी खबर निकल के आ रही है, एक ही फ्लाइट से दिल्ली से पटना लौटे लालू यादव और गिरिराज सिंह, तेजस्वी को लेकर क्या हुई बात बताएँगे इस वीडियो के माध्यम से। साथ ही से एक और बड़ी खबर निकल के आ रही है, सिर्फ सीट बंटवारा नहीं चुनावी मुद्दे भी तय हो, पीएम कैंडिडेट पर नीतीश के करीबी मंत्री संजय झा ने बताया जेडीयू का स्टैंड, क्या है पूरी खबर बताएँगे विस्तार से। साथ ही से एक और बड़ी खबर निकल के आ रही है, मिशन 2024 के लिए बीजेपी का नया गेम प्लान, सभी सांसद विधायक को मिली राम मंदिर का यह काम, क्या है पूरी खबर बताएँगे विस्तार से। साथ ही से लेकर और बड़ी खबर निकल के आ रही है, प्रशांत किशोर ने ईडी के समन पर उड़ाया तेजस्वी यादव का मजाक, पूछा कब इस्तीफा देंगे डिप्टी सीएम, क्या है पूरी खबर बताएँगे विस्तार से। साथ ही से लेकर और बड़ी खबर निकल के आ रही है, नीतीश कुमार के पीएम उम्मीदवार पर ललन सिंह का बड़ा बयान, जानिए क्या कहा बताएँगे पूरी खबर विस्तार से। सात बजे से लेकर और बड़ी खबर निकल के आ रही है, कोरोना ने फिर बढ़ाई टेंशन, बिहार में मिले दो संक्रमित मरीज, केरल असम की निकली। आप देखिए तमाम चीजों को लेकर कोरोना में एक बार फिर से बढ़त नजर आ रही है, क्या है पूरी खबर बताएँगे विस्तार से। तो ये थी सुर्खियां, इन तमाम खबरों को जानेंगे विस्तार से। तो उससे पहले अगर आप अभी इस चैनल पर नए हैं, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो लाल वाले बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर, इस वीडियो को लाइक कर, इस वीडियो को आगे ज्यादा से ज्यादा शेयर कर दीजिएगा और वीडियो में आखिरी तक बने रहिएगा।
लैंड फॉर जॉब मामले में पूछताछ के लिए ईडी के समन पर एक क्या बोल गए तेजस्वी। ईडी प्रवर्तन निदेशालय ने रेलवे में हुए जमीन के बदले नौकरी घोटाला मामले में तत्कालीन रेल मंत्री लालू प्रसाद और उनके बेटे उप मुख्यमंत्री तेजस्वी प्रसाद यादव के खिलाफ समन जारी किया है। ईडी द्वारा जारी किए गए समन को लेकर तेजस्वी यादव की ओर से प्रतिक्रिया सामने आई है। उन्होंने कहा है कि एजेंसियों के बुलाने पर हम तो पहले भी जाते रहे हैं। तेजस्वी यादव गुरुवार को पटना पहुँचे। पटना एयरपोर्ट पर तेजस्वी ने मीडिया से बातचीत के दौरान कहा कि हम तो जाते रहे हैं और पहले भी जाते रहे हैं, चाहे इनकम टैक्स, सीबीआई, ईडी बुलाया हो, यह सब तो चलता ही रहेगा और हम तो पहले ही बोले थे। तेजस्वी ने आगे कहा कि एजेंसी वालों की क्या गलती है जब उन पर इतना प्रेशर है, लेकिन एक बात तो तय था पहले से और यह बात सच भी हो गया कि चुनाव मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और राजस्थान से खत्म होगा। एजेंसी बिहार और झारखंड में काम करेगी। बता दें कि लालू प्रसाद यादव और तेजस्वी से अलग अलग तारीख में पूछताछ करने के लिए दिल्ली इस ईडी मुख्यालय में बुलाया गया है। तेजस्वी से 22 दिसंबर और लालू प्रसाद से 27 दिसंबर को पूछताछ होगी। ईडी मुख्यालय के स्तर से बुधवार को इससे संबंधित आदेश जारी किया गया।
राहुल गांधी ने गुरुवार को इंडिया गठबंधन की बैठक के दौरान लिए गए फैसलों पर चर्चा के लिए बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को फ़ोन किया। सूत्रों ने इसकी जानकारी दी है। उन्होंने यह भी कहा है कि यह कांग्रेस की तरफ़ से उन्हें मनाने का एक प्रयास है। सियासी गलियारों में इस बात की चर्चा है कि ममता बनर्जी और अरविंद केजरीवाल के द्वारा इंडिया की बैठक में मल्लिकार्जुन खड़गे का नाम प्रधानमंत्री पद के लिए आगे बढ़ाने से नीतीश कुमार नाराज़ हैं। सूत्रों ने बताया कि नीतीश कुमार और राहुल गांधी ने विपक्ष की बैठक में लिए गए फैसलों को लागू करने पर बात की। सूत्रों के मुताबिक राहुल ने उन्हें इस बात का आश्वासन दिया है कि इंडिया गठबंधन में उनकी अहम भूमिका होगी। सीट बंटवारे और अन्य मुद्दों पर फैसला जल्द लिया जाएगा। इस बीच राजद प्रमुख लालू प्रसाद यादव ने कहा कि नीतीश कुमार किसी से नाराज़ नहीं है और विपक्ष एकजुट है। लालू प्रसाद यादव ने कहा कि बैठक के दौरान मीडिया के एक वर्ग ने एक और कहानी गढ़ दी कि लालू प्रसाद यादव और नीतीश कुमार एक दूसरे से नाराज़ हैं, यह सच नहीं है। हम एकजुट हैं और हम बिहार में एक साथ लड़ेंगे। राहुल गांधी की पार्टी में जाएँगे प्रशांत किशोर पीके ने कहा, मेरी विचारधारा कांग्रेस के करीब वे तय करें। चुनावी रणनीतिकार एवं जनसुराज अभियान के सूत्रधार प्रशांत किशोर ने बड़ा बयान दिया है। पीके ने राहुल गांधी की पार्टी कांग्रेस में जाने के संकेत दिए हैं। प्रशांत किशोर ने कहा कि मेरी विचारधारा कांग्रेस के करीब है, ऐसे में कांग्रेस को तय करना है कि अब उस पार्टी को तय करना है। पीके के इस बयान से बिहार के सियासी गलियारों में हलचल मच गई है। हालाँकि अपनी जनसुराज पदयात्रा के दौरान वे गांव-गांव जाकर कांग्रेस समेत अन्य दलों के खिलाफ प्रचार कर रहे हैं। एक निजी चैनल को दिए इंटरव्यू में प्रशांत किशोर ने कांग्रेस से जुड़ने की इच्छा जताई। पीके ने कहा कि उनकी बहुत हद तक कांग्रेस जैसी है, कांग्रेस जिस विचारधारा पर चल रही है वे भी उसी के आसपास है। ऐसे में अब कांग्रेस को तय करना है कि आगे क्या होगा। बता दें कि पीके अभी बिहार में जनसुराज पदयात्रा निकाल रहे हैं। इसके तहत वे कई जिलों का दौरा कर चुके हैं और गांव-गांव जाकर लोगों को जागरूक कर रहे हैं। एक ही फ़्लाइट से दिल्ली से पटना लौटे लालू प्रसाद यादव और गिरिराज सिंह। तेजस्वी को लेकर क्या बात हुई? आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव इंडिया गठबंधन की बैठक में शामिल होकर गुरुवार रात को दिल्ली से पटना लौटे। लालू प्रसाद दिल्ली से जिस फ़्लाइट में बैठकर पटना आए, संयोग से उसमें बीजेपी नेता एवं केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह भी मौजूद थे। बताया जा रहा है कि दोनों नेताओं के बीच फ़्लाइट के अंदर बातचीत भी हुई। पटना एयरपोर्ट पर उतरने के बाद जब गिरिराज से लालू से बातचीत के बारे में पूछा तो उन्होंने तेजस्वी यादव का नाम ले लिया। डिप्टी सीएम भी उसी फ़्लाइट में सवार थे। पटना एयरपोर्ट पर मीडिया से बातचीत में गिरिराज सिंह से पत्रकारों ने पूछा कि फ़्लाइट के अंदर उनकी आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव से क्या बात हुई। गिरिराज ने तंज भरे लहजे में इसका जवाब देते हुए कहा, लालू ने कहा कि तेजस्वी को बिना मुख्यमंत्री बनाए अब बिहार नहीं चलेगा। केंद्रीय मंत्री को पूछा गया कि तेजस्वी यादव को ईडी ने नोटिस भेजा है, इस पर क्या कहेंगे? इस पर उन्होंने कहा कि कानून अपना काम कर रहा है।
नीतीश कुमार के पीएम उम्मीदवार पर ललन सिंह का बड़ा बयान, जानिए क्या कहा। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की पीएम उम्मीदवारी को लेकर जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह की ओर से प्रतिक्रिया सामने आई है। उन्होंने सवालिया लहजे में कहा कि नीतीश कुमार बीजेपी के नेताओं को कहे हैं क्या कि हम प्रधानमंत्री के उम्मीदवार हैं। ललन सिंह गुरुवार को दिल्ली से पटना लौटने के बाद पत्रकारों से बात कर रहे थे। उन्होंने कहा कि इंडिया गठबंधन की बैठक बहुत सफल रही है। तीन सप्ताह के अंदर लोकसभा चुनाव को लेकर सभी राज्यों में सीटों का बंटवारा हो जाएगा। अधिकतर सीटों पर विपक्षी दलों का एक ही उम्मीदवार होगा, यह सुनिश्चित किया जाएगा। उन्होंने यह भी कहा कि संयुक्त रूप से लोकसभा चुनाव का मुद्दा भी तय किया जाएगा। सभी दलों के नेताओं की अलग अलग जगहों पर एक साथ रैलियां भी होगी। ललन सिंह ने इस दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर भी हमला बोला। उन्होंने कहा कि किसी को गारंटी देने के लिए कौन रोकता है, अपनी ही पीठ थपथपाना हो तो उसको कौन रोक देगा। वहीं उपराष्ट्रपति के ऊपर टिप्पणी किए जाने को लेकर उन्होंने कहा कि इन सब बातों को छोड़िए, संसद में लोकतंत्र नहीं बचा है। विपक्षी सांसदों की एक ही मांग थी कि संसद भवन में हुई घटना का गृह मंत्री जवाब दें और उस पर चर्चा हो, पर केंद्र सरकार नहीं मानी। कोरोना ने फिर बढ़ाई टेंशन, बिहार में मिले दो संक्रमित, केरल असम की निकली ट्रेवल हिस्ट्री। एक बार फिर देश में कोरोना के बढ़ते मामलों ने चिंता बढ़ा दी है। राजधानी पटना में भी कोरोना के दो नए केस सामने आए हैं। गुरुवार को यहां दो कोरोना संक्रमित मिले। इनमें एक केरल से आया युवक है, जबकि दूसरे का असम से आने का यात्रा इतिहास है। स्वास्थ्य विभाग के सचिव संजय कुमार सिंह ने इसकी पुष्टि की है। उन्होंने बताया कि गर्दनी बाग निवासी युवक केरल से आया था, उसे बुखार व सर्दी खांसी थी। इंडिया गठबंधन की दिल्ली में चौथी बैठक के बाद बिहार के मुख्यमंत्री और जेडीयू के सर्वोच्च नेता नीतीश कुमार की नाराजगी की कथित चर्चा के बीच सीएम के करीबी मंत्री संजय कुमार झा ने कहा कि नीतीश ने विपक्षी नेताओं की बैठक में कह दिया है कि सिर्फ सीट बंटवारा नहीं बल्कि लोकसभा चुनाव के मुद्दे भी तय होने चाहिए। आपको बता दें, इंडिया गठबंधन की चौथी बैठक दिल्ली में संपन्न हुई थी, जिसमें एक बार फिर सीटों के बंटवारे पर कोई सहमति नहीं बन सकी और न ही संयोजक के नाम पर मुहर लगी, जिसके बाद तमाम विपक्षी दलों में सीट शेयरिंग को लेकर जिज्ञासा बनी हुई है। इस बीच सीएम नीतीश कुमार के करीबी मंत्री और जदयू नेता संजय झा ने बड़ा बयान दिया है और कहा कि जनवरी अंत तक इंडिया अलायंस में सभी राज्यों में सीटों का बंटवारा हो जाएगा। ये बात उन्होंने शुक्रवार को जदयू प्रदेश कार्यालय में मीडिया से बातचीत के दौरान कही। प्रशांत किशोर ने ईडी के समन पर उड़ाया तेजस्वी यादव का मजाक, पूछा कब इस्तीफा देंगे डिप्टी सीएम। चुनावी रणनीतिकार और जन सुराज के कर्ता धर्ता प्रशांत किशोर ने चर्चित लैंड फॉर जॉब घोटाला मामले में मनी लॉन्ड्रिंग की जांच कर रही ईडी के सामने पेश नहीं होने पर तेजस्वी यादव पर तंज कसा है। इस मामले में राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव और उनके डिप्टी सीएम पुत्र तेजस्वी यादव को समन जारी करके बुलाया है। आज 22 दिसंबर शुक्रवार को तेजस्वी को पूछताछ के लिए बुलाया था, लेकिन वह ईडी के सामने उपस्थित नहीं हुए। इस मामले में तेजस्वी यादव के वकील ने अगली डेट की मांग की है। गुरुवार शाम को ही तेजस्वी यादव इंडिया गठबंधन की बैठक में भाग लेकर पटना लौटे। प्रशांत किशोर ने डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव पर चल रहे भ्रष्टाचार के मामलों की जांच पर कटाक्ष करते हुए कहा कि बिहार की राजनीति में नैतिकता का स्तर काफी गिर गया है। पत्रकारों से बात करते हुए उन्होंने कहा कि इन दिनों राजनीतिक मोरालिटी का कंपास बहुत नीचे गिर गया है। वह जमाना चला गया जब किसी पर सीबीआई या किसी भी जांच एजेंसी चार्जशीट दायर कर दे तो वह शख्स इस्तीफा दे दे। जिस तरह की राजनीति ये लोग कर रहे हैं, उसके हिसाब से सीबीआई के चार्जशीट करने पर ये इस्तीफा देने वाले हैं या पद छोड़ने वाले हैं।